जे दोस्तों असद भाई के पास आया हूँ और जनाब आज असद भाई से बात करते हैं और पूछते हैं कि यह क्या आज को अजादी सेल लगा रहे हैं असलाम अलेकम सर वालेकम ऐसलाम क्या आने सर आयं फाइन साय ग्रेट माशाला तो आद बड़े माशाला आप चार्ज लग रहे हैं बड़े एक्टिव लग रहे हैं कोई अजादी सेल लगा रहे हैं या मतलब कोई नई बैटरी आगी है सस्ती जिससे आप खुश हैं कंटेनर आपका जल्दी जल्दी पहुंच गया क्या मतलब खुश खबरी क्या है सब्सक्राइब इसको पूरी नेशन खुश है इस वक्त जो अर्शन नदीन ने हमें बैटरी जो लगा के गोल्ड मैडल वली चार्ज किया है क्या उससे हमारी आइंदाने नसले भी चार्ज हो गई है अर्शन नदीन अल्ला उसको बहुत इज़त दे उसमें जो पाकिसान का जंडा बुलंद किया सारी दुनिया में हमारा सीना 42 सी बजाए आज मेरा सीना 44, 46, 48 हो गया क्या बात है जबरदास हो गया कवाल हो गया जी यह तो सर अभी शुरुआत है अगे आगे देख यह होता ह अभी तो पार्टी शुरू हो यह सर अभी जान उठी है जी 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 नौजवान अर्शन नदीन की वह मिसाल बन गया उसके लिए और वह इंशाला हमारे बच्चे उसकी रापनी उसके पीछे पीछे जाएंगे वही करना जाएंगे जो उसने काज कर दिखाया कमाल है सर यह जो हैं हमारे लिए और हमारे नौजवान तबके के लिए बच्चों के लिए एक मिसाल भी हैं एक समय लें के एक ऐसा बंदा है कि वो लोगों को बता रहा है बच्चों हमारे जो हमारे बच्चे उनको बता रहा है हमारे नौजवानों को बता रहा है कि भाई मेहनत से सब वाले वो भी उठें और काम्याबी के लिए थोड़ी सी मेनद करें और तब दीली के लिए थोड़ी सी मेनद करें बिल्कुल ऐसे ही है देखें एक तो चौदा गस्त आई हुगा है उपर से अर्शन नभी में में चार्ज कर दी है प्लीज हम सब नौजवानों को एक एक बंद करने के हमारा दिल उसक्ति किया करने को चाहरा होगा तो यह जथा है हम चाहें तो पूरी दुनिया में हम अंधाज कर सकते हैं बिल्कुल जी है और नौजवानों को दोस्तों को चाहिए कि काल सिर्फ बाज़े बजाने के बजाए को आज एक लिक्टर आया हुआ तिक टिक वह चलाने के जाए थोड़ा सा इस बारे में सोचें कि हमने आगे क्या करना आप हमारे मामार आने वाले वक्त को आप नहीं बदलना है येकीन हो आप थोड़ी सी कोशिश करें तो सर अपने टॉपिक पे चलते हैं हमारी जो ड्राइब बैटरी आ जाई एंगे उनके बारे में यह बड़ी बैटरी आपके पास बड़ी हैं तो यह हमें सिर्फ बताईएगा कि इन पर क्या क्या यह नियुमाॉक्स की जो बैटरी है क्या लोड इस पर चल सकता है और कैसे हम यूज कर सकते इसको असानी के साहथ डॉक्ट जैसे जिसे घर्मी बढ़ रही है आपको पता है ब पूरा घर चलेगा और इंचाला तला यह इनकी लॉंग लाइफ होगी है वी वेट में यह एक ऐसी बैटरी है जो ना सिर्फ आपके हर चीज को चलाएगी बलके राज को भी दिन की तरह रशन रखेगी यह के साथ यूपीस की जरूरत तो नहीं है नहीं इस प्रैटिक के सा लकाई बेटर की Лगा पर हमें रखेगे साथ तो आपकी बैटरी और वावना से तो चुट गा यहिला जखा लिए लंग को तो इसको चार्ज करें और सारा दिन विजली चलाएगे बिलकुल ऐसे ही है क्या बात है जबरदास कमाल की बैटरी है जी और ये अलफटर के बारे में बता दें कि इसके फंक्शन क्या है ये बड़ी आजकल मशौर हुई है जी सर अलफटर पावर इस लिए ज्यादा फेमस है व्जारा डिमांडेड है क्योंकि ये मलेशियन है डीप सैकल जेल बैटरी ह है राई में ये लेटिस शेप में है और ये मलेशिया से में इंपोर्ट की हुई है एक सो साथ हमपेर है एक सो साथ हमपेर जब आप छे के सेट अप पे चार लगाते हैं जो के आपका पूरा घर चला देती है आपकी जूरियाते जिन्गी को चलाती है और ये 85,000 की एक मुफ्त बीजली चलाएं इन्शाला होता है जबरदास्त होगे जी अपना मुबाइल नंबर बताईए कजरा सर अलफटे पावर जीरो त्री एंडड नाइन फोर डबल वान एट्री टू ये लोकेटिड कहां पे आप ये माल रोड लहौर पे है जब आप रीगल चौक से थ चलाएं के लिजा नहीं से सण जबरदास्त होगे सार इसके बाद ये हमें बताई है कि चोटे सेल भी पड़े हैं यह लिवप ए यांग्सटर सेलों को मिला के लेटिम बैटरी सेल बना रहे हैं अपनी मोट सेकल सेल चलार हैं लेक्ट्रिक बाइक सेला रहे हैं साइकल सेला जो बड़ी आपके लेक्रिक बाइक है उसमें 3.7 के लिटन सेल मिलाके उन्हें ने एक बैटरिया तयार कर ली है जो के एकनोमिकल भी रहती है प्लस तो अगर सेटन वोल्ट्स जब उनको अविलेबल होते हैं तो 60 से 72 किलोमेटर बाइक चल जाती है अच्छा जी जे अरगास् पे ड्राइब बैटरी पे जाएंगे तो आपको तकरीबद 55,000 की बैटरियां लगानी पड़ेंगी जबकि अगर आप सेल्स वाली लेंगे तो ये आपको आभी से भी काम कॉस्ट पर आ जाएगा बतलब 22-25,000 वे बिल्कुल इतने में सर आपका ये जो अलेक्ट्रिक बाइ अलेमेंट वे तो शायद पाच साल भी चलता है गोड़ो हो गया जबरदास हो गया अच्छा ये छोटी बैटरी को बारे में थोड़ा थोड़ा बता दे हमारे दोस्तों को देखें ये अभी जहां आप बैटरी दिखा रहे हैं ये एक्च्वल ड्राइब बैटरीज है बार व्ल्ड साथ बार व्ल्ड नौ प्यर और बारा व्ल्ड पांच अमपेर शीडिक हैं ये बैटरीज में मोटर सैकल्स में यूपीस में जनरेटर्स में और पक्त ये सर्व करती हैं और उसके साथ बच्चों की जो गारीयां ये जो आप चोटी बैटरी दिखा रहे हैं ये अगर एक बंदे के पास यूपीयस नहीं है सोलर सिस्टम नहीं है और बैटरी है एक चार्जर है जी तो वह क्या वाबडा पे इसको लगा के चार्ज कर ले और राग को यूज करे जब भी लाइड जाए बिल्कुर एजेक्टली ऐसा ही है जै तरीन उसके निजाम चलता रहे है उसकी बैटरी राग को तक काम करने के लिए तयार हो जाए के चार्जर कितने में आएगा यह स्फ चारजर जो 10 सम्पेर ऐसे वह वहाला पंखा चलाने के लिए जो कितने में आ जाएगी और टोटल चार्जर और वर उसका कितना खर्चा बन जाएगा एक बैटरी का साइग की पंश अगर आप मेरे पास जो लॉट ही है जो लोग अक्सर मांगते हैं वो सिर्फ फंद्रास वर्पे की पंद्रास वर्पे का आप चार्जर लगा लगा लिए तीन अजार में आपका चार्जर बैटरी इस पंखे को समयले के तीन चार पांच गंटे चला लेगी और यह पंखा कितने होगा त का आपने यह पैकिज दिया है असर भाई बहुत शुक्री आपका आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा असलाम अलेकुम वालेकुम इसलाम थैंक यू